सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद एनसीपी अजित पवार गुट ने अपनी पार्टी का पहला घोषणा पत्र जारी कर दिया है। बयान में कहा गया है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और चुनाव चिन्ह के बीच विवाद अदालत में विचाराधीन है और अंतिम फैसले के अधीन है। सुप्रीम कोर्ट ने सभी चुनाव के लिए घड़ी चुनाव चिन्ह के इस्तेमाल की अनुमति दे दी है। गौरतलब है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और उसके चुनाव चिन्ह को लेकर सुप्रीम कोर्ट में दायर याचिका पर सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने अहम टिप्पणी की। इसमें अजित पवार को राष्ट्रीय और राज्य स्तर के दैनिक समाचार पत्रों में एक बयान प्रकाशित करने का आदेश दिया गया था, जिसमें कहा गया था कि विधानसभा चुनाव में घड़ी चिन्ह का उपयोग किया जा सकता है, लेकिन घड़ी चिन्ह का विज्ञापन करते समय यह मामला अधिकार क्षेत्र में है। अब सुप्रीम कोर्ट के निर्देशानुसार एक दैनिक अखबार में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का बयान छपा है। इसमें लिखा है कि चुनाव आयोग ने अजित अनंतराव पवार के नेतृत्व वाली एनसीपी को घड़ी का निशान दिया है और यह मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है। अंतिम फैसले के अधीन सुप्रीम कोर्ट ने एनसीपी को सभी आगामी चुनावों के लिए घड़ी चुनाव चिन्ह का उपयोग करने की अनुमति दे दी है। शरद पवार गुट के सुप्रीम कोर्ट जाने के दौरान चुनाव आयोग द्वारा अजित पवार को घड़ी का चुनाव चिन्ह देने पर आपत्ति जताते हुए शरद पवार गुट ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। शरद पवार गुट की मांग है कि अजित पवार को दिया गया सिंपल फ्रीज किया जाए। अजित पवार को घड़ी का चुनाव चिन्ह देने से ग्रामीण इलाकों के मतदाताओं में भ्रम की स्थिति पैदा हो सकती है, इसलिए मांग की गई है कि अजित पवार को घड़ी का चुनाव चिन्ह न दिया जाए। कोर्ट ने शरद पवार गुट की इस मांग को खारिज कर दिया था। Bureau report, INBCN news.